वेल तो hey guys welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं ROYAL Rumble 2023 के टिकट सेलिंग को लेकर, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड और काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर टिकट सेलिंग देखने को मिली है। तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे एंड ऑल्सो वुमेन सुपरस्टार के रिटर्न्स को भी लेकर यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर भी बात करने वाले हैं। एंड क्या हमें WWE जो कि bloodline versus bloodline type की स्टोरी लाइन चलाते हुए दिखाई दे सकती है Roman Reigns and Jey Uso को लेकर, तो इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्पेकुलेशन है, तो इस थिंग के ऊपर ही बात करने वाले हैं। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर इंटरेस्टिंग अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। So first of all first update की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है SASHA Banks की तरफ से। तो SASHA Banks यहाँ पर हमें एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्वीट करते हुए दिखाई देती हैं और एक तरीके से टीज भी करते हुए दिखाई देती है। तो करंटली हमें यहाँ पर SASHA Banks को लेकर रूमर ये देखने को मिल रहा है कि SASHA Banks का जो WWE का कॉन्ट्रैक्ट है वो अभी भी WWE के साथ में खत्म नहीं हुआ है और SASHA Banks हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगी। तो यहाँ पर SASHA Banks की तरफ से ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर वो ट्वीट करके कहती हैं कि I hope the rumour are true, यानी कि इनका मानना है कि वो चाहती हैं कि यहाँ पर जो रूमर हमें देखने को मिल रहा है SASHA Banks को लेकर वो हमें ट्रू देखने को मिले। Let's see भाई, क्या सही में हमें ये जो रूमर है वो ट्रू अगर देखने को मिलते हैं तो SASHA Banks हमें रिटर्न करते हुए दिखाई देंगी या फिर नहीं। तो ये एक तरीके का काफ़ी ज़्यादा क्रिप्टिक टीज और ट्वीट देखने को मिलता है SASHA Banks की तरफ से। वेल इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है जैक राइडर यानी कि मैट कार्डोना की तरफ से। तो करंटली इनका नाम मैट कार्डोना है जो कि रियल नेम है I think, और यहाँ पर जो जैक राइडर हमें कैरेक्टर देखने को मिलता था वो WWE के अंदर देखने को मिलता था। तो जैक राइडर को लेकर यहाँ पर एक फैन कहते हुए दिखाई देता है कि मैं जैक राइडर को वापस से WWE के अंदर देखना चाहता हूं। तो इसके बाद हमें यहाँ पर मैट कार्डोना यानी कि जैक राइडर की ही तरफ से ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर जैक राइडर कहते हैं कि जो जैक राइडर वाला कैरेक्टर है, जैक राइडर है, ये कैरेक्टर जो कि डेड हो चुका है, यानी कि जैक राइडर कैरेक्टर मर चुका है और जो मैट कार्डोना का कैरेक्टर है वो कैरेक्टर अभी लॉन्ग लिव है और वो ज़्यादा लंबे समय तक हमें जीते हुए दिखाई देगा। तो ऐसा कुछ यहाँ पर मैट कार्डोना का कहना है, यानी कि मैट कार्डोना अगर हमें WWE के अंदर रिटर्न करेंगे तो वो एक तरीके से टीज कर रहे हैं कि वो हमें मैट कार्डोना के कैरेक्टर में ही देखने को मिलेंगे। तो ऐसा कुछ यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है जैक राइडर की तरफ से, मैट कार्डोना की तरफ से। वेल इसके ऊपर अभी आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि the Bloodline के सेगमेंट को लेकर जो कि हमें स्मैकडाउन के अंदर देखने को मिला था। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि BLOODLINE के सेगमेंट को लेकर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रिकॉर्ड यहाँ पर देखने को मिल रहा है और ये रिकॉर्ड ये है कि स्मैकडाउन के सेगमेंट के होने के बाद सो ये सेगमेंट जो कि हमें सोशल मीडिया पे WWE की तरफ से डाला गया, तो वेल इसके बाद हमें काफ़ी अच्छा खासा रिस्पॉन्स देखने को मिला।
जहां पर सिर्फ 24 घंटे के अंदर 12 मिलियन से भी ज़्यादा यहां पर व्यूवरशिप देखने को मिली। यानी कि WWE के ऑल ओवर सोशल मीडिया पे जब ये वीडियो डाला गया तो काफ़ी अच्छा खासा रिस्पांस मिला, जो कि 24 आवर्स के अंदर 12 मिलियन यहाँ पर व्यूवरशिप देखने को मिली, उसके ऊपर भी। तो ये काफ़ी अच्छी खासी थिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है। एंड इससे पता चलता है कि जो ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन चल रही है और सैमी जेन एंड जे उसो और Roman Reigns वाली जो स्टोरी लाइन चल रही है, ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन है और कितना इंटरेस्ट यहाँ पर जो कि ऑडियंस का इसके ऊपर है। वेल इसके ऊपर भी आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है आस्का और अलेक्सा ब्लिस को लेकर। तो अलेक्सा ब्लिस हमें फिलहाल के टाइम पे टीवी टैपिंग से ऑफ है, वो हमें जो कि देखने को मिल रही है जो कि लाइव इवेंट्स के अंदर, लेकिन टीवी टैपिंग्स पे नहीं देखने को मिल रही है। तो इसको लेकर अपडेट यहाँ पर ये देखने को मिल रही है कि जो आस्का है वो इंजर्ड हो चुकी है और जो स्टोरी लाइन हमें चलते हुए दिखाई दे रही है वो आस्का और अलेक्सा ब्लिस की दोनों साथ में देखने को मिल रही है, यानी कि एक टैग पार्टनर के तौर पे हमें यहाँ पर ये पूरी स्टोरी लाइन चलते हुए दिखाई दे रही है। तो ऐसे में जो कि आस्का इंजर्ड है तो इस रीज़न की वजह से अलेक्सा ब्लिस भी हमें टीवी टैपिंग्स पे नहीं देखने को मिल रही है। तो यही रीज़न है कि टीवी से हमें ऑफ देखने को मिल रही है अलेक्सा ब्लिस। तो ये कुछ हमें यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिलती है अलेक्सा ब्लिस और आस्का को लेकर। और आस्का की जो इंजरी है वो हमें जल्द ही ठीक होते हुए दिखाई देने वाली है। तो इसी रीज़न की वजह से हमें जो कि अलेक्सा ब्लिस को टीवी टैपिंग्स पे नहीं लाया गया है, क्योंकि जब भी हमें यहाँ पर जल्दी ही ठीक होते हुए दिखाई देंगी तो दोनों सुपरस्टार को एक साथ लाया जाएगा। तो ये हमें अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Tegan NOX को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि फाइटफुल सेलेक्ट की तरफ से हमें यहाँ पर रिपोर्ट ये देखने को मिली है कि जो Tegan NOX हैं इनको लेकर WWE काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है और इस सुपरस्टार को एक बार फिर से जिसको रिलीज कर दिया गया था, यानी कि Tegan NOX को रिलीज कर दिया गया था, तो इस सुपरस्टार को एक बार फिर से WWE के अंदर लाना चाहती है। तो ये काफ़ी बड़ी और इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिल रही है Tegan NOX को लेकर। दैट मीन्स कि हमें यहाँ पर Tegan NOX कभी भी आते हुए दिखाई दे सकती है WWE के अंदर। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते तो ये भी अपडेट हमें यहाँ पर रिटर्न्स को ही लेकर है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि WWE यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है, जो भी सुपरस्टार जो कि WWE से रिलीज होते हुए दिखाई दी थी उन सुपरस्टार को एक बार फिर से WWE के अंदर लाने के लिए। तो WWE यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है और उन सुपरस्टार को एक बार फिर से ब्रिंग बैक यानी कि वापस लाते हुए दिखाई देगी। तो ये भी हमें काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है फाइटफुल सेलेक्ट की ही तरफ से। तो देखते हैं हमें यहाँ पर और भी कौन कौन से सुपरस्टार वापस आते हुए दिखाई देती है। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ROYAL Rumble के टिकट सेलिंग को लेकर। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जो हमें ROYAL Rumble की टिकट सेलिंग देखने को मिल रही है, जो कि हमें ROYAL Rumble देखने को मिलेगा सैन एंटोनियो टेक्सास में एल्मर डॉम स्टेडियम के अंदर। तो यहाँ पर जो हमें टिकट सेलिंग देखने को मिल रही है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यहाँ की जो टोटल कैपेसिटी फिलहाल के टाइम पे WWE की तरफ से देखने को मिल रही है तैंतीस हज़ार आठ सौ दो यानी कि thirty three thousand eight hundred and two यहाँ पर कैपेसिटी देखने को मिल रही है। और टिकट जो सेल होते हुए दिखाई दे चुके हैं वो thirty thousand one hundred and eighteen यानी कि तीस हज़ार एक सौ अठारह टिकट्स यहाँ पर सेल होते हुए दिखाई दे चुके हैं। और अवेलेबल टिकट फिलहाल के टाइम पे यहाँ पर तीन हज़ार छः सौ चौरासी यानी कि three thousand six hundred and eighty four यहाँ पर टिकट्स अवेलेबल है। तो यहाँ पर तीस हज़ार टिकट्स अभी से सेल हो चुके हैं, तो जो कि काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है ROYAL Rumble को लेकर। तो टिकट सेलिंग यहाँ पर काफ़ी खतरनाक और काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है, जो कि ऑफकोर्स भाई काफ़ी अच्छी खासी बात है। वेल इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। और ROYAL Rumble तो भाई काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने ही वाला है और ऐसे में यहाँ पर टिकट सेलिंग तो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी ही, और WWE यहाँ पर और भी टिकट्स को ओपन करते हुए दिखाई देगी, तो ये भी काफ़ी अच्छी खासी बात है। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है पॉल हेमन की तरफ से। तो पॉल हेमन यहाँ पर क्लेम करते हुए दिखाई देते हैं इस हफ्ते स्मैकडाउन के अंदर कि लोगन पॉल का जो हमें फिस्ट देखने को मिलता है, तो फिस्ट के अंदर उनके एक स्क्रू है। सो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर स्मैकडाउन के अंदर Roman Reigns को बताते हुए दिखाई दिए थे। एंड ऑल्सो यहाँ पर ट्विटर पे कंफर्म भी करते हुए दिखाई देते हैं पॉल हेमन, जहाँ पर उनका ये कहना था कि लोगन पॉल ने खुद ने कंफर्म किया है कि उनके हाथों में यानी कि जो उनका फिस्ट देखने को मिलता है, फिस्ट में उनके स्टील स्क्रू है, तो ऐसा कुछ यहाँ पर कहना था। तो यहाँ पर मतलब उनका जो हाथ है उसका ऑपरेशन हुआ रहेगा, जिसकी वजह से उनके हाथ में एक स्टील स्क्रू है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर पॉल हेमन का क्लेम करना था, लोगन पॉल ने यहाँ पर कंफर्म किया है। तो इसका मतलब जो वन लकी शॉट की बात चल रही है वो वन लकी शॉट यही है कि उस स्टील स्क्रू से एक पंच मारेंगे जिससे सामने वाला बंदा नॉकआउट हो जाएगा। तो ऐसा कुछ यहाँ पर लोगन पॉल हमें करते हुए दिखाई दे सकते हैं CROWN JEWEL के अंदर। तो यही कुछ यहाँ पर पॉल हेमन जो कि प्रूफ करना चाहते हैं। तो मे भी हो सकता है अगर इसको लेकर कुछ और भी थिंग देखने को मिलती है, या फिर लोगन पॉल को लेकर और Roman Reigns को लेकर इस मैच को लेकर इस स्टील स्क्रू की वजह से और भी कुछ यहाँ पर WWE प्लान करते हुए दिखाई दे जाए, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। देखते हैं वैसे क्या कुछ होता है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है the bloodline versus the bloodline वाली स्टोरी लाइन को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को पता ही है कि हमें फिलहाल के टाइम पे द BLOODLINE के अंदर क्या कुछ देखने को मिल रहा है, जहां पर जिमी एंड जे उसो इन दोनों के बीच में भी काफ़ी अच्छे खासे रिश्ते अब नहीं देखने को मिल रहे हैं। सोलो सिकोआ तो ऑब्वियसली यहाँ पर Roman Reigns के साइड में हमेशा रहते हैं, और सैमी जेन की वजह से सारी चीज़ें यहाँ पर हमें गड़बड़ होते हुए दिखाई दे रही है, जहां पर जे उसो बिल्कुल भी सैमी जेन को पसंद नहीं कर रहे हैं। और Roman Reigns ने यहाँ पर ऊपर से वार्निंग दे दी है कि अगर जे उसो की तरफ से अगेन हमें ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो जो सैमी जेन है उनको सैमी जेन से सैमी उसो बना दिया जाएगा। तो ऐसा कुछ यहाँ पर Roman Reigns का कहना था। तो यहाँ पर जो हमें ये स्टोरी लाइन चलते हुए दिखाई दे रही है, तो BLOODLINE के अंदर ही हमें यहाँ पर सुपरस्टार्स अलग अलग होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ऐसे में अगर जे उसो को आगे चल के जो कि अलग किया जाता है तो यहाँ पर हमें जे उसो में भी एक सुपरस्टार के साथ में या फिर किसी समोन सुपरस्टार के साथ में आते हुए दिखाई दे सकते हैं। और मोस्ट प्रोबेबली वो सुपरस्टार कोई और नहीं, वो सुपरस्टार में भी हमें The Rock भी देखने को मिल सकते हैं। और जहाँ से हमें ये स्टोरी लाइन की शुरुआत होते हुए दिखाई दे सकती है रॉक वर्सेस रेंस को लेकर। तो WWE यहाँ पर फिलहाल के टाइम पे बहुत सारे लूप हॉल छोड़ के चल रही है ब्लड लाइन के इस स्टोरी लाइन के अंदर, जिसमें हो सकता है कि हमें आगे चलकर WWE यहाँ पर the Rock versus Roman Reigns के स्टोरी लाइन को शुरुआत भी करते हुए दिखाई दे सकती है। तो ये एक काफ़ी अच्छा खासा हमें यहाँ पर लूप हॉल देखने को मिल रहा है Roman Reigns and the Bloodline के स्टोरी लाइन के अंदर, जहां पर हमें जो कि एक समोअन ऑब्वियसली गुस्सा होगा तो वो दूसरे समोअन को बुलाएगा ही, जो कि real head of the table यहाँ पर The Rock अपने आप को कह रहे हैं। तो ऐसे में चांसेस काफ़ी अच्छे खासे बनते हैं कि Jey Uso real head of the table को बुलाकर लाए, जिससे हमें रोमन वर्सेस रॉक की स्टोरी लाइन शुरुआत होते हुए दिखाई दे सकती है। तो अगर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा तो भाई काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। तो फिलहाल के टाइम पे ये जस्ट स्पेकुलेशन है और मे भी हो सकता है WWE यहाँ पर हमें ऐसे ही स्टोरी लाइन को शुरुआत भी करते हुए दिखाई दे सकती है। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। वेल वैसे अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। इंस्टाग्राम एंड ट्विटर का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।